हरी मिर्च का ठेचा बनाने के लिए 100 ग्राम मैंने हरी मिर्च ली हैं 100 ग्राम हरा धनिया लिया है दोनों चीजों को अच्छे से दो लें एक चमच तेल नमक टेस्ट के हिसाब से लेंगे या लगबग आधा चमच से थोड़ा सा कम लगेगा 50 ग्राम मुंफली मैंने लिए और ड्राय रोस्ट कर लिया है बिना गी तेल के थोड़ा सा भूनने बोज़जादा लाल ना करें इसको तो यह ड्राय रोस्ट की हुई 50 ग्राम मुंफली लिया है आदा चमच निम्बू का रस लिया है यह optional है अगर आप खटा पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं वरना अवाइड कर सकते हैं इसको और ये 5-6 कलिया लैसुन के लिए हैं और मोटा मोटा काट लिया है इसको अब मिक्सी का जाड लेंगे और इसमें डालेंगे हरा धनिया साथ में डालेंगे हरी मिर्चे लैसून और अगर लैसून नहीं डालना चाते है तो आवाइड कर सकते हैं लैसून को नमक साथ में डालेंगे मॉंखली भूनी हुई और अब इसको पीषना है दरदर बिना पानी के पानी नहीं डालना है चटनी हमने पीस लिए और मैंने बिल्कुल पानी नहीं डाला है यह दिखिए इस तरीके से पीस के तियार हो जाएगी और अगर आप से पीसने में दिक्कत हो तो एक दो चमच पानी डाल के पीस सकते हैं तो चलिए गैस ओन करेंगे अब एक पैन रखेंगे और इसमें डालेंगे यह तेल जैसे तेल फोड़ा गरम हो जाएए इसमें डाल देंगे यह पीसी वी चटनी गैस को एकदम कम रखें पए पाप और चल्ञ वर अच्छी से इसको चला लेंगे इस से अच्छे मिक्स करने के बाद में टक्टन लगा देंगे और 2 मिनट तक एकदम कम आच की उपर इसको पकने देगे इसो बाद नहते दो मिन दे एक अगर नमक कम लगे तो नमक एड़ कर सकते हैं इसमें चलिए निकाल लेते हैं लीजिए तयार हो गया है हरी मिर्च का ठेचा इंजवाए करें रोटी के साथ पूरी के साथ वैसे मेरे घर में प्राथे के साथ में सुबह सुबह ये खाया जागता है